आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, read the following statement and choose the correct statement from the option given below. अब यहाँ पर स्टेटमेंट को अगर हम एक एक करके देखें तो पहला स्टेटमेंट हमारा किसके बारे में है? आर्ची बैक्टीरिया के बारे में है। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पर राइट डाउन कर लेते हैं आर्ची बैक्टीरिया। अब ये स्टेटमेंट क्या कह रहा है ये देख लेते हैं। कह रहा है archaebacteria are three types, जो कि हैं कौन-कौन से? methanogens, halophiles and thermoacidophiles. अब यहाँ अगर हम आर्ची बैक्टीरिया की बात करें तो ये हमारे कैसे टाइप के बैक्टीरिया होते हैं? प्रिमिटिव टाइप के बैक्टीरिया होते हैं। ओके, आर्ची बैक्टीरिया कैसे बैक्टीरिया होते हैं? प्रिमिटिव टाइप के बैक्टीरिया। अब यहाँ अगर देखें तो ये जो आर्ची बैक्टीरिया है ये ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके पास केवल एक सेल होती है। ओके, वन सेल के ये बने होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। अब यहाँ पर अगर देखें तो ये जो बैक्टीरिया है ये लीव करते हैं ऐसी जगह पे, ये ऐसी जगह पे रहते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा क्या होती है, सेवियर होती है। ओके, तो यहाँ ऐसी कौन सी कंडीशन है सेवियर में? अगर देखा जाए तो ये एक्सट्रीमली हॉट कंडीशन में भी रहते हैं। ओके, ये देखें तो ये एक्सट्रीमली हॉट कंडीशन में रहते हैं, या फिर हम कह सकते हैं एक्सट्रीमली कैसे कंडीशन में रहते हैं, सॉल्टी कंडीशन में। ओके, एक्सट्रीमली सॉल्टी कंडीशन में। अब यहाँ पर देखा जाए तो हॉट कंडीशन में हमारे कौन से बैक्टीरिया हो सकते हैं? Thermoacidophiles. ओके, अब ये जो हमारे thermoacidophiles हैं ये एक्सट्रीमली हॉट कंडीशन में रहते हैं। वहीं अगर सॉल्टी एरिया की बात करें तो ये जो halophiles होते हैं, ओके, halophiles हमारे क्या होते हैं, सॉल्टी कंडीशन में ग्रो करते हैं। वहीं अगर हम एक एग्जाम्पल और लेके चले तो आर्ची बैक्टीरिया में हम किसको ले सकते हैं, methanogens को। ओके, अब ये जो methanogens हैं ये ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि किसके फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं, मीथेन फॉर्मेशन में। और किस चीज़ से मीथेन का फॉर्मेशन करते हैं ये, कार्बन डाइऑक्साइड से। तो ये हमारा स्टेटमेंट हमारा क्या होता है, यहाँ से राइट होता है। अगर सेकंड स्टेटमेंट की बात करें तो कह रहा है पूरे India में बैक्टीरिया के 850 से ज़्यादा स्पीसीज या अंडर 850 स्पीसीज बैक्टीरिया के पाए गए हैं India में। तो ये अगर देखें तो हम जानते हैं कि बैक्टीरिया की जो संख्या होती है, ओके, बैक्टीरिया की संख्या जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में पाए जाते हैं। यानी अगर हम एक डेटा देखें तो 850 स्पीसीज टोटल पाई गई हैं। ओके, कहाँ पे, हमारी कंट्री में यानी India में। तो ये भी हमारा क्या है, एक राइट स्टेटमेंट है। अब अगर हम ऑप्शन 3 पे देखें या फिर बात करें स्टेटमेंट 3 की, तो कह रहा है कुछ photosynthetic bacteria जो होते हैं ये अप टू 3 एम एम लॉन्ग होते हैं। अब यहाँ अगर हम बात करें बैक्टीरिया के लेंथ की, ओके, जैसा कि हम जानते हैं बैक्टीरिया हमारे क्या होते हैं, यूनी सेलुलर होते हैं। वहीं अगर हम बात करें तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ओके, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। और हम जानते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म सभी बहुत ही छोटे दिखते हैं, यानी अगर हम photosynthetic बैक्टीरिया की बात करें तो हम बात करते हैं ऑटोट्रॉप्स की, ओके, ऑटोट्रॉप्स की यहाँ पर हम बात करते हैं, और ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू अपना फूड खुद बनाते हैं। अगर इनके लेंथ की बात करें तो ये बिल्कुल सही है, ये अप टू 3 एम एम लॉन्ग भी हो सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा इस क्वेश्चन के लिए राइट है, यानी हमें कुल तीनों स्टेटमेंट हमारे सही मिल जाते हैं। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हमारा ऑप्शन 4 हो जाता है, ऑल ऑफ दीज। बाकी के ऑप्शंस यहाँ क्या हो जाएंगे, इनकरेक्ट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।